सिंहस्थ और ई टेंडर के बाद अब सरकार सिंचाई और नहरों के ठेकों की जांच कराने जा रही है। जी हां, सिंहस्थ और ई टेंडर के बाद अब भाजपा सरकार के समय में सिंचाई और नहरों के ठेकों में CAG की रिपोर्ट में कई आर्थिक गड़बड़ियां उजागर हुई है। बेस रेट से 10 फीसदी कम वाले टेंडर अब जांच के दायरे में है। देखिए ये खास रिपोर्ट। कांग्रेस सरकार एक एक कर भाजपा सरकार में हुई गड़बड़ियों की जांच करा रही है। सिंहस्थ और ई टेंडर के बाद कांग्रेस सरकार अब नहरों और सिंचाई के ठेकों की जांच करा रही है। खासतौर पर उन ठेकों की जो बेस रेट से 10 फीसदी कम पर दिए गए। मैदानी निरीक्षण करके काम और भुगतान की स्थिति की जांच का आकलन किया जा रहा है। 10 करोड़ रुपयों तक के ठेकों की जांच कराई जा रही है। हर निर्माण कार्य में बेस रेट रखा जाता है। इससे कम प्राइस रेट देने वाले ठेकेदारों को टेंडर दिया गया है। इन सभी ठेकों के काम और भुगतान का ब्यौरा फाइलों में नहीं मिला है। आर्थिक गड़बड़ियों को लेकर जल संसाधन विभाग ने अब सभी जिलों से रिपोर्ट तलब की है। सारे ठेकों की जांच शुरू हो गई है। जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा का कहना है कि नहरों और सिंचाई के ठेकों में भारी अनियमितताएं सामने आई है। CAG की रिपोर्ट में सारी अनियमितताएं उजागर हुई है। ठेकों में हुई आर्थिक गड़बड़ियों की जांच कराई जाएगी।
पिछली सरकार में हुए नहरों के ठेकों की जांच कराई जाएगी। इसमें बरगी, पेंच, बाणसागर और राजघाट सहित अन्य जितनी भी परियोजना शामिल हैं, gwalior, चंबल, मालवा, निमाड़, इन सब इसकी CAG की जो रिपोर्ट है उसके आधार पर ये पूरी जांच कराई जाएगी और जो भी दोषी लोग हैं, जो गड़बड़ की होगी, उन सबको पनिश किया जाएगा।
बता दें कि इस गड़बड़ी में बरगी, पेंच, राजघाट सहित जितनी भी परियोजनाएं हैं उनकी जांच रिपोर्ट मंगाई जा रही है। इनमें gwalior, चंबल, मालवा, निमाड़ की सारी परियोजनाएं भी शामिल हैं। सरकार का कहना है कि जो भी दोषी है उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। कुल मिलाकर अब मामले में कार्रवाई होती है या फिर हर बार की तरह जांच की बात कहकर सियासत होगी, ये भी देखने वाली बात होगी। Bureau report, MP news, Bhopal.